हेलो, इस वीडियो में हम एरिया function के बारे में जानेंगे। तो एरिया function को करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे फार्मूला टाइप पे जाएंगे, इसके बाद लुकअप एंड रेफरेंस के मोर बटन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे सेकंड ऑप्शन पे areas यहाँ पे इसको करेंगे। तो एरिया function में क्या होता है, जैसे हमने यहाँ पे एक एरिया को सिलेक्ट किया, तो एक एरिया को सिलेक्ट किया, यहाँ पे ये जो वैल्यू हमें आएगी यहाँ पे वन आएगी। तो इसको हम यहाँ पे करके देखते हैं। जैसे यहाँ पे फार्मूला लगाया इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे areas, ये एरिया यहाँ पे नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद हम रेंज को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक ये रेंज सेलेक्ट की, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, ये एक एरिया हमने यहाँ से लेके यहाँ तक सेलेक्ट किया, तो यहाँ पे हमें रिज़ल्ट आ गया वन। अगर हम ये दो एरिया सेलेक्ट करेंगे, जैसे ये एरिया एक ये एरिया, दो areas को सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमें आंसर टू आ जाएगा। यहाँ पे फार्मूला लगा के देखते हैं, यहाँ पे लिखेंगे इक्वल टू, इसके बाद यहाँ पे areas, ये areas ये नीचे यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे दो वैल्यू हमने सेलेक्ट करनी है, तो यहाँ पे फिर ब्रैकेट यहाँ पे स्टार्ट की। इसके बाद यहाँ पे ये एक एरिया ये सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक एरिया सेलेक्ट किया। इसके बाद कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद ये दूसरा एरिया सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये दो एरिया हमने सेलेक्ट कर लिए। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, फिर ब्रैकेट बंद की। इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे हमने दो एरिया सेलेक्ट किए थे, तो यहाँ पे टू आ गया। जब हम यहाँ पे टू पे यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे तो ये जो हमने एरिया सेलेक्ट किए हुए हैं ये यहाँ पे सेलेक्ट होके आ जाएंगे। ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया तो ये देखो दोनों एरिया यहाँ पे सेलेक्ट होके आ गए कि कौन कौन से एरिया यहाँ पे सेलेक्ट किए हुए हैं। इसके बाद हम यहाँ पे तीन areas को सिलेक्ट करेंगे, तो यहाँ पे एरिया यहाँ पे फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद यहाँ पे areas यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया नीचे, यहाँ पे डबल क्लिक करने के बाद ये areas यहाँ पे आ गया। इसके बाद फिर ब्रैकेट यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। ब्रैकेट स्टार्ट करने के बाद एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया, इसके बाद कोमा लगाया, फिर एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया, फिर कोमा लगाया, फिर एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया। ये तीन areas हमने सेलेक्ट कर लिए।
इसके बाद ब्रैकेट को यहाँ पे बंद करेंगे, फिर ब्रैकेट बंद की और एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो, तो ये देखो यहाँ पे तीन आ जाएगा। तो ये हमें ये बताएगा कि हमने जो यहाँ पे एरिया सेलेक्ट किए हुए हैं वो तीन एरिया सेलेक्ट किए हुए हैं। अगर हम ये चेक करना चाहते हैं तो फिर यहाँ पे तीन यहाँ पे हम डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो ये एरिया यहाँ पे सेलेक्ट होके आ जाएंगे। तो इसका मतलब ये है कि हमने यहाँ पे तीन एरिया सेलेक्ट किए हुए हैं। इसके बाद यहाँ पे नीचे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम फोर एरिया को सिलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे हम फार्मूला लगाएंगे इक्वल टू, इक्वल टू के बाद हम यहाँ पे एरिया लिखेंगे। ये देखो एरिया नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद ब्रैकेट स्टार्ट की। स्टार्ट करने के बाद हम यहाँ पे एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया, इसके बाद कॉमा लगाया, एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया, इसके बाद कॉमा लगाया, एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया, इसके बाद फिर कॉमा लगाया, एक एरिया हमने ये सेलेक्ट किया। ये देखो हमने यहाँ पे फोर areas को सिलेक्ट किया हुआ है। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, इसके बाद फिर ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे तो ये देखो यहाँ पे फोर आ जाएगा। इसका मतलब ये है कि हमने फोर areas को यहाँ पे सिलेक्ट किया हुआ है। तो इस तरह से हम यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने कितने areas को सिलेक्ट किया हुआ है। जब हम यहाँ पे फोर पे डबल क्लिक करेंगे तो ये देखो चार एरिया यहाँ पे सिलेक्ट होके आ जाएंगे कि एक हमने ये सिलेक्ट किया हुआ है, एक ये सिलेक्ट किया हुआ है, एक ये और एक ये। तो इस तरह से एरिया function हमें ये बताता है कि हमने कितने areas को सिलेक्ट किया हुआ है। तो इस वीडियो में हमने areas function के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।